आजाद हिंदुस्तान लाइव सच के साथ आजाद हिंदुस्तान लोगों से मिली जानकारी के अनुसार बस काटकूट के PSGM स्कूल की थी वह शुक्रवार को छुट्टी होने के बाद बच्चों को ग्रामिन क्षेत्रों में छोड़ने जा रही थी इसी दोरान दोपर करीब पॉने तीन भजे काटकूट से करीब 12 किलोमेटर दूर बढ़वा मार्ग पर रांजना के पास मनोहर भाई की ट्यूब विल के निकट मोड पर पहले बिजली के पोल से टकराई इसके बाद सडक से कुछ दूर नीचे की तरफ पलट गई स्कूली बच्चों की बस की दुरखटना को देख ग्रामिन भी दोड़े रोते हुए बच्चों को ग्रामिनों ने बाहर निकाला गटना की जानकारी लगने पर परीजन भी पहुचे कुछ लोगों ने ड्राइवर की दुनाई भी कर दी इस दुरखटना में सकूशल लेकिन रोते बिलखते बच्चों को परीजन अपने साथ घर ले गए जबकि पांच घाल बच्चों को बढ़वा के शास के अस्पिताल लाया जा रहा है आजाद न्यूस के लिए बढ़वा से नवरत नजैन की रिपोर्ट